सो फाइनली <coughs> कंक्लूजन पे यानी कि एंड ऑफ द चैप्टर हम बात करते हैं CORONA DISCHARGE की। अ, प्यारे बच्चों, CORONA DISCHARGE को, अ, बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ याद दिला दूँ। मान लिया कि मेरे पास दो बॉडीज़ हैं और दोनों को कनेक्ट किया हुआ है, इसका पोटेंशियल वी वन है और इसका पोटेंशियल इनिशियल लेवल पे वी टू है। इसको हम चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं V one is equals to K capital Q one upon R का स्क्वायर। मान लिया इसकी रेडियस आर वन है तो आर वन का स्क्वायर, और इसका पोटेंशियल हो जाएगा वी टू और ये है K Q two upon R two का स्क्वायर। आप याद करिए ये मैंने कराया हुआ था कि जब दो कंडक्टर बॉडी को एक आपस में कनेक्ट करते हैं तो उनकी पोटेंशियल एक दूसरे से इक्वलाइज हो जाती है और एक सर्टेन स्टेज आ जाता है जहाँ दोनों के इक्वल पोटेंशियल्स हो जाएं, उसे हम कहते हैं कॉमन पोटेंशियल। आप सबको याद होगा। और इस पर्टिकुलर केस में मैंने आपको ये भी समझाया था कि ये वी वन वी टू के बराबर हो जाता है। अगर मैं मान लूँ कि शेयरिंग के वक्त क्यू वन और क्यू टू इनके ऊपर जो एक्यूमुलेटेड चार्जेस हैं वो हैं, और उस वक्त का पोटेंशियल वी वन आया और क्यू टू के वक्त are to तो ऑलरेडी रहेगा, यहाँ क्यू टू आया, और कनेक्शन का मतलब कॉमन सेंस है कि ये दोनों कॉमन पोटेंशियल में आ गए होंगे, का मतलब इनकी पोटेंशियल्स इक्वल हो गए होंगे। तो कनेक्शन कर दिया तो ये स्टेज आएगी ही आएगी। तो मैंने इसको इसके बराबर रखा था, तो आप याद करिए के से के का डिडक्शन यानी दिस दिस के से के कटा, और क्यू वन क्यू टू और आर वन आर टू का जो रेशियो निकल करके आया था वो हम सब ने, अ, अ, पढ़ा हुआ था। यहाँ मैंने एक छोटी सी गड़बड़ी करी, यहाँ are to का स्क्वायर आया, ये electric field में आता है। अब ये परफेक्ट है Q two upon R two. So हमारे को जो रेशियो आया था वो आया था Q one upon R one is equals to Q two upon R two, जिसको फर्दर हमने ये किया कि अगर मैं चाहूँ तो इसको ये भी लिख सकता हूँ कि Q one by Q two is equals to R one by R two, जिसको हमने ऐसे भी समझा था कि sigma one upon sigma two, अगर मैं यहाँ लिख दूँ sigma into area sigma into area, तो इसको डेंसिटी के फॉर्म में भी रख सकते हैं। अगर चार्जेस का फॉर्म है तो डेंसिटी का फॉर्म भी आ जाएगा R one by R two. इसका मतलब साफ है कि यहाँ से अगर हम देखें, ये आर वन यहाँ आया, are to यहाँ आया। अगर आप इस सीन को ध्यान से देखो तो आप देखो तो आपको आएगा सिग्मा अपॉन सिग्मा टू। यहाँ मैंने सिर्फ एक काम करा है कि चार्जेस की जगह सिग्मा लिया, अभी एरिया कंसिडर नहीं किया है। तो अगर नहीं किया तो मुझे उसको भी कहीं ना कहीं कंसिडर करना पड़ेगा, क्योंकि आप जानते हैं कि इस क्यू का क्या इक्विवेलेंस है सिग्मा इनटू एरिया, यानी कि यहाँ कहीं ना कहीं सिग्मा, मैं इसको एक काम करता हूँ लिबरेट करके ही लिख देता हूँ, sigma into A one and sigma into A two. ये आ गया क्यू वन की वैल्यू, जिसको हम लिख सकते हैं R one upon R two के इक्विवेलेंस।
अब इस सरफेस एरिया जहाँ की ये लाई कर रहा है, अगर मैं इस पूरे सरफेस एरिया को बताऊँ तो हम जानते हैं कि हम यहाँ लिख सकते हैं four pi r square surface area of sphere. तो अगर मैंने इसको यहाँ लगाया, फोर पाई से फोर पाई कट जाएगा, तो यहाँ जाएगा आर वन का स्क्वायर और यहाँ जाएगा are to का स्क्वायर। सो इसको लिखते हैं तो ये आएगा sigma one into R one का square upon sigma two into R two का square, which will be equivalent to R one by R two. So इस आर वन से एक पावर कट जाएगी, are to से एक पावर ये कट गई, फिर ये उधर जाएगा तो रेसिप्रोकेशन में आ जाएगा। सो फाइनली हमने ये कंक्लूड किया कि sigma one upon sigma two बराबर होगा R two by R one के। ये हमारा कंक्लूजन था कि चार्ज का रेशियो देखें तो आर वन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और डेंसिटी का रेशियो देखें तो ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो ये हमारे लिए काफ़ी काम की चीज़ है। इसका मतलब ये है कि मैंने मान लिया मेरे पास एक बॉडी है, यहाँ का रेडियस काफ़ी बड़ा है तो यहाँ की डेंसिटी काफ़ी कम होगी। ये धीरे धीरे आगे जा कर के एक शार्प पिन, ये कंडक्टर बॉडी है जो कि इस शेप की है, आगे से काफ़ी पतली है, पिन टाइप शेप की है। तो अगर मैं आगे से इसको काफ़ी पतला कर दूं तो जैसे इसकी रेडियस कम होगी वैसे ही इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी। अब सोचिए अगर चार्ज की डेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई हो गई तो उस पॉइंट की electric field भी बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी, क्योंकि electric field को एक तो चार्ज के रिस्पेक्ट में भी हमने पढ़ा हुआ है, दूसरा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not के फॉर्म में भी पढ़ा हुआ है कि जिसका सिग्मा बढ़ा उसकी electric field भी बहुत ज़्यादा हो गई। तो होता क्या है कि एक सिंगल बॉडी अलग-अलग पॉइंट्स पे अलग-अलग अमाउंट ऑफ electric field को पोजेस करती है, और अगर मैं इसको बहुत ज़्यादा शार्प करता चला जाऊं तो उसकी electric field इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि सराउंडिंग का मटेरियल यानी कि एयर के पार्टिकल्स, एयर के चार्जेस टूट जाते हैं, जिसकी चर्चा हम कर चुके हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज और डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ की, कि एयर का भी वो जो electric field होती है वो इतनी ज़्यादा पोटेंशियल क्रिएट करती है कि वो कहीं ना कहीं एयर के पार्टिकल्स को तोड़ देता है। अगर एयर के पार्टिकल्स टूट गए, यानी कि न्यूट्रल पार्टिकल्स जो थे एयर के अंदर, वो अगर चार्जेस के फॉर्म में टूट गए तो पूरी सराउंडिंग चार्ज्ड हो जाएगी। इसी चार्ज होना, इसी सराउंडिंग का चार्ज होना को कहते हैं CORONA discharge. यानी इसने मेन बॉडी को डिस्चार्ज करना शुरू किया और एयर को चार्ज करना शुरू किया, यानी एयर जो न्यूट्रल थी वो ब्रेक होकर के और प्लस और माइनस चार्जेस में फ्लो होनी शुरू हो गई। उस सराउंडिंग में अगर कोई बैठा होगा तो उसको शॉक भी लग सकता है। उस सराउंडिंग में कोई और चार्जेस अगर आ रहे होंगे तो वो रिपेल या एब्जॉर्ब भी हो सकते हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर था जो हम सबको समझना था कि CORONA discharge बेसिकली क्या है कि electric field को बढ़ाना जिससे कि एयर का ब्रेकडाउन होना।
ये है ओवरऑल। अब इसी के प्रिंसिपल पे, इसी की हेल्प लेकर के एक डिवाइस हम तैयार करते हैं जिसे हम कहते हैं van de Graaff generator. मैं उसकी तरफ आपको ले चलता हूँ। तो आई होप कि आपने ये अच्छे से समझ लिया। अब आगे बढ़ते हैं van de Graaff generator की तरफ। ये देखिए आपका van de Graaff generator है, जिसको हम कहते हैं high voltage generator. तो बेसिक मैकेनिज्म मैं आपको समझा देता हूँ, क्योंकि डायग्राम और इसके बारे में पूरी कहानी बुक में लिखी हुई है। सिर्फ काम की बात आप समझिए कि इसमें एक्चुअल में होता क्या है। पहली बात ये समझ लीजिए कि एक high voltage generator है, यानी कि जब भी कभी आपको बहुत ज़्यादा high voltage चाहिए, जिससे कि कोई भी चार्ज है इसको बहुत हाई स्पीड में चलाना है, यानी इससे आपको चाहिए बहुत ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी। बहुत सारे प्रोसेस होते हैं जिसमें चार्ज आपको बहुत हाई स्पीड से चाहिए, इलेक्ट्रॉन चाहिए, प्रोटॉन चाहिए, न्यूट्रॉन चाहिए, अल्फ़ा पार्टिकल चाहिए, न्यूट्रॉन तो नहीं, खैर अल्फ़ा पार्टिकल चाहिए। तो आप ये चाहते हो कि ये चार्ज पार्टिकल बहुत हाई स्पीड से चले, तो बहुत हाई स्पीड से चलाने के लिए आपको बहुत हाई electric field यानी कि बहुत high voltage की, बहुत high voltage चाहिए। तो अब high voltage आप कैसे गेन करोगे? आप क्या इतनी बड़ी बैटरी बना सकते हो, या फिर आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से वेरिएबल कैसे बना पाओगे? क्योंकि हो सकता है आपको कम की ज़रूरत हो, फिर सडन आपको ज़्यादा की ज़रूरत हो। तो एक ऐसी चीज़ भी होनी चाहिए जिससे वेरिएबल भी हो, और एक ऐसी चीज़ हो जो कि वेरिएबल होने की का एक और फ़ायदा होता है कि आप जितनी रेंज तक चाहो उतनी रेंज तक बढ़ा सकते हो। तो अगर ऐसा सेटअप अगर हमें समझना है, इसीलिए मैंने आपको समझाया। ये इंपॉर्टेंट ये है कि थ्योरी के साथ साथ अगर आप प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकलिटी से जुड़ा हुआ है, इसीलिए ऐसे टॉपिक्स को आपको थोड़ा अच्छे से गौर करके समझ लेना है। अब आप समझिए यहाँ होता क्या है। मान लीजिए एक बैटरी है, high voltage बैटरी इधर मैंने सेटअप किया हुआ है इधर की तरफ, और उसके प्लस पॉइंट को एक मेटेलिक स्ट्रिप से जो कनेक्ट किया हुआ है, जो कि बहुत ज़्यादा, जिनकी जो टिप है वो बहुत ही ज़्यादा शार्प है। आप सोचिए अगर ये शार्प होगी और ये पूरा का पूरा प्लस चार्ज होगा, तो जब ये पिन शार्प होगी तो यहाँ CORONA discharge होगा। CORONA discharge का मतलब यहाँ की जो भी एयर है वो टूट जाएगी, टूट के जो उसका नेगेटिव होगा वो इस प्लस पे आ जाएगा, और जो उसका पॉजिटिव होगा वो इस बेल्ट पे चली जाएगी। एक मूवेबल बेल्ट है, मूवेबल, जो कि मूव कर सकती है, और ये पुली है जो ऐसे ऐसे घूमती रहती है मोटर की हेल्प से। तो अगर मोटर इसको घुमा रहा है, उसके ऊपर ये बेल्ट है, तो ये बेल्ट ऐसे ऐसे बिल्कुल घूमेगी, यहाँ से ऐसे जाएगी, ऐसे ही ऐसे जाना है, और फिर यहाँ से ऐसे जाना है। तो ये मूवेबल जो बेल्ट है, अब आप फिर से समझिए, पिन का शार्प होना जिसकी वजह से electric field ज़्यादा होगी, ये लेवल आएगा डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ से ज़्यादा हो जाएगी, तो यहाँ इसका ब्रेकडाउन हो जाएगा, एयर का नेगेटिव इस पे आ जाएगा और एयर का पॉजिटिव इस पे चला जाएगा। अब आप सोचिए कि ये पॉजिटिव इस बेल्ट पे, एक इंसुलेटिंग बेल्ट होती है, इससे पहुंच जाती है यहाँ। जैसे ही यहाँ पहुंचती है तो यहाँ वाले की भी पिंस बहुत शार्प है। अब इसके ऊपर पोलराइजेशन हो जाती है, यानी यहाँ की एयर, आप सोचिए ध्यान से, यहाँ की एयर भी ब्रेकडाउन होगा। उस एयर का ब्रेकडाउन कैसे होगा कि इसके नेगेटिव इस पॉजिटिव से मिल जाएंगे और उसका पॉजिटिव यहाँ ट्रांसफ़र हो जाएगा, क्योंकि अब इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर ये पॉजिटिव होगा तो यहाँ नेगेटिव का पोलराइजेशन हो जाएगा, इंडक्शन हो जाएगा, इंड्यूस हो जाएगी नेगेटिव चार्जेस। अगर ये नेगेटिव चार्जेस इंड्यूस हुई तो अब क्या होगा, यहाँ की जो भी एयर ब्रेक होगी उस एयर का प्लस यहाँ पहुँच जाएगा और माइनस यहाँ पहुँच जाएगा। जैसे ही माइनस यहाँ पहुँचा तो यहाँ आके न्यूट्रल हो गया, ये न्यूट्रल, क्योंकि इस प्लस के ऊपर माइनस की ओवरलोडिंग होगी तो प्लस माइनस ने इस बेल्ट को न्यूट्रल कर दिया और न्यूट्रल बेल्ट फिर से आके फिर से प्रोसेस चली। अब इसका प्लस यहाँ आ गया, जैसे ही यहाँ आया तो ये पूरी की पूरी प्लेट पॉजिटिव चार्ज हो गई। और आप जानते हैं किसी भी कंडक्टर के ऊपर जो भी एक्स्ट्रा चार्जेस होती हैं वो हमेशा उसके सरफेस पे चली जाती हैं, तो वो सारी की सारी चार्जेस यहाँ ट्रांसफ़र हो जाएंगी। फिर से ये आप वापस यही प्रोसेस चलेगा, वापस यहाँ न्यूट्रल होगी, ये प्लस चार्ज यहाँ ओवरलोड होगा और ओवरलोड होकर के फिर यहाँ बढ़ती जाएगी। धीरे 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 ये जो स्फेरिकल शेल है, इस स्फेरिकल शेल के ऊपर चार्ज की डेंसिटी इंक्रीज होती चली जाएगी। और जैसे जैसे Q बढ़ता चला जाएगा, आप वोल्टेज का फॉर्मूला जानते हो Q Q upon R square, sorry K Q upon R. जैसे जैसे Q बढ़ेगा वैसे वैसे यहाँ का V बढ़ता चला जाएगा। और साथ में V को बढ़ाना है यानी Q को बढ़ाना है तो इसका डायमीटर भी मुझे लार्ज लेना पड़ेगा। यूजुअली जो हम लेते हैं टेन की पावर सेवन वोल्ट कराने के लिए फाइव मीटर के आसपास के डायमीटर लेते हैं, जो स्फेरिकल सेल बनाते हैं। तो आप ये समझ गए कि Q बढ़ा तो V बढ़ा, यानी कि electric field बढ़ी, तो सराउंड में जो भी चार्जेस होंगी अवेलेबल होंगी, सपोज अल्फा पार्टिकल है, वो इसकी वजह से हाई स्पीड से मूव करना शुरू करेगा और हाई काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी उसकी। तो आपको यही तो चाहिए कि आप किसी पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट के लिए अगर बहुत हाई स्पीड में इलेक्ट्रॉन चाहिए या हाई स्पीड में प्रोटॉन या अल्फा पार्टिकल चाहिए तो आप उसके लिए ये यूज़ कर सकते हैं। तो इस generator को van de Graaff के नाम से दिया गया क्योंकि उन्होंने इसके बारे में सोचा, तो इसीलिए van de Graaff generator या high voltage generator समझते हैं, मतलब नाम रखा गया। अब आपको मैं फिर से एक बार याद दिला दूं, पॉजिटिव, पॉजिटिव की वजह से यहाँ CORONA discharge होना, यहाँ की एयर्स का टूटना, नेगेटिव यहाँ चले आना, पॉजिटिव यहाँ जाना, फिर पॉजिटिव यहाँ उसकी वजह से इंड्यूस होना नेगेटिव चार्जेस, नेगेटिव चार्जेस फिर इस एयर का ब्रेकडाउन करती है जिससे कि इस प्लस की तरफ नेगेटिव चले जाना और इस नेगेटिव की तरफ पॉजिटिव चले आना, और वो पॉजिटिव चार्जेस यहाँ ट्रांसफ़र हो जाती हैं और इसका धीरे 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 चार्जेस की डेंसिटी बढ़ती चली जाती है और बढ़ते बढ़ते उसका पोटेंशियल बहुत ज़्यादा बढ़ता जाता है। तो ये था van de Graaff generator की ओवरऑल कंसेप्ट। इसी को थ्योरेटिकल डेफिनेशन में ढंग से लिखा हुआ है, आप उसको भी देख लेना इसको समझने के बाद। तो I hope कि आपको सारा का सारा कंटेंट।